इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष RajeshThakur जी। 2 दिनों का कार्यशाला, कितना मजबूत होगा कांग्रेस, किस तरह से मंथन हो रहा है?
देखिए, हमने पहले भी चिंतन शिविर किया था और बहुत सारे जो हमारे कोऑर्डिनेटर्स हैं और सारे लोग हैं वो उसमें शामिल नहीं हो पाए थे। और जो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा जो नव संकल्प शिविर किया गया राजस्थान के उदयपुर में, उसमें तय हुआ था कि हम इन सारी बातों को लेकर के राज्य में कार्यशाला आयोजित करेंगे और फिर जिलों में कार्यशाला आयोजित करेंगे। उसी के तहत 1 और 2 जून को पूरे देश में कार्यशाला आयोजित करने का कार्यक्रम था, वो आज 2 दिवसीय कार्यक्रम आज समाप्त हो जाएगा। हमने बहुत सारी चीज़ें तय की हैं, पदयात्रा में कैसे जाना है, कितने लोगों को इन्वॉल्व करना है, क्या रूट होना चाहिए, रूट प्लान तय करना है और फिर 2 अक्टूबर से किस तरह से जो भारत तोड़ने की साजिश चलती है उसको भारत जोड़ने का काम करना है। तो हम लोग वो भी पदयात्रा के माध्यम से करेंगे। आदरणीय राहुल गांधी जी पदयात्रा की शुरुआत करेंगे और पूरा कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक वो दौरा करेंगे, पदयात्रा करेंगे। तो हम लोग उसमें लोगों को जोड़ने का काम करेंगे और किस तरह से कांग्रेस ने जो पिछले 70 सालों में विकास को गति दी थी और कितना काम किया था और उन सारी चीज़ों को कैसे बेचने का काम किया जा रहा है, किस तरह से 8 साल में भारत की सरकार ने छल करने का काम किया है, जनता को धोखा देने का काम किया, उन सारी बातों को पदयात्रा के दौरान हम लोग छोटी छोटी सभा करके रात में रात्रि विश्राम करके बताने का काम करेंगे।
एक बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है जिसकी मांग आप लोग कर रहे थे coordination committee की, अब उसका गठन हो चुका है, तो क्या सरकार का जो कामकाज है वो और तेज रफ्तार से चलेगा?
नहीं, देखिए, जब से हमारे प्रभारी आदरणीय अविनाश पांडे जी ने अपना पदभार संभाला, उनकी लगातार ये एक सोच थी कि एक जो समन्वय समिति होती है, अगर समन्वय समिति होगी तो उसमें बहुत सारी बातें आएंगी और उस पर एक चर्चा करने के उपरांत एक निर्णय लेके हम सरकार को बता पाएंगे। आपने देखा पिछले दिनों राज्यसभा में किस तरह से संवादहीनता की वजह से बहुत सारी चीज़ें हुई। अब ये सारी चीज़ें इस पर तय हो जाएंगी जो हम लोगों ने समन्वय समिति बनाया। उसके बाद हम लोग ज़्यादा आसानी से जो अंतिम पायदान पर बैठा व्यक्ति है, जो हमारे लिए गठबंधन के लिए वोट किया था और ये सोच के वोट किया था कि हमें जो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा सताया जा रहा है और परेशान किया जा रहा है उससे निजात मिलेगी, तो उसको निजात मिलनी चाहिए। उसके लिए हम लोग काम करेंगे। सरकारी योजनाओं को धरातल तक पहुंचाने के लिए चर्चा करके मजबूती से उसको पहुंचाने।
अध्यक्ष जी, एक महत्वपूर्ण सवाल, जो राज्यसभा चुनाव के दौरान खटास उत्पन्न हुए थे जेएमएम और कांग्रेस में, क्या इस coordination committee के द्वारा सब कुछ अब ठीक हो गया?
देखिए, जहां जिंदा लोग रहेंगे, जहां सही बातें होंगी, वहां तकरार भी होगा और इकरार भी होगा। तो इसमें कहीं बहुत चिंता करने की बात नहीं है। निश्चित रूप से जब कोई भी संगठन होता है तो अपने संगठन की मजबूती के लिए समय समय पर वो अपनी बात को मजबूती से रखता है, वो चाहे झामुमो हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे राजद हो। तो उससे बहुत सारी बातें सामने में आती है। मीडिया का भी अपना कुछ रोल है, वो भी अपना काम करते हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत परेशानी की बात नहीं है। मन चंगा तो कठौती में गंगा।
मांडर के लिए आज नॉमिनेशन हो रहा है, कितनी मजबूती से आप लोग उतर?
बिल्कुल पूरी ताकत के साथ गठबंधन उतर रही है। देश कांग्रेस के जो प्रभारी हैं आदरणीय अविनाश पांडे जी खुद जा रहे हैं नॉमिनेशन कराने, और सारे तमाम जो लीडरान हैं इस कार्यशाला में वो सब लोग यहाँ से सीधे प्रस्थान करेंगे। हम लोग बंधु तिर्की जी की बेटी नेहा, कांग्रेस की उम्मीदवार नेहा, उसके लिए हम लोग नामांकन कराने जाएंगे।
तो बिल्कुल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष RajeshThakur जी थे, साफ तौर कह रहे हैं कि जो मजबूती कांग्रेस को चाहिए उसके लिए मंथन चल रही है और जो सरकार के साथ समन्वय बनाने के लिए coordination committee बनी है, इससे अंतिम पायदान पर बैठे लोगों को भी मदद मिलेगी। इसलिए कांग्रेस ने इसकी पहल की थी और वो पूरा हुआ है। आगे सरकार बेहतर कार्य करेगी, इसकी वो लोग तमाम लोगों के कोशिश रहेगी। अपने सहयोगी हृदय के साथ मदन सिंह, न्यूज़ बायोस्कोप, रांची।